दोस्तो आपने अपने जीवन में कई तरह की चिपकलियां देखी होंगी लेकिन आज हम आपके सामने दुनिया की सबसे बड़ी चिपकली लेकर आए हैं मौत बहुत ही मुश्किल से होती है 1949 में लाश्ट बार इसके काटने से किसी की मौत हुई थी मैक्सिकन बीड़ेट लीजार्ड यह चिपकली अपनी गिला मौश्टर चिपकली की तुलना में बड़ी होती है और उसके तुलना में पतले भी होती है जिसकी साइट लगबग 50 cm तक होती है यह चिपकली की अवल मैक्सिकन बोडर पे पाई जाती है इस चिपकली के काटने से दर्थ तो होता है परंतो इसके काटने से कभी किसी की मौत नहीं हुई है दे इग्वानास चिपकली की यह प्रजाती मेक्सिको से ब्राजीर तक में पाई जाती है जिसमें मेल चिपकली लगबग 6 kg की होती है और जिसका रंग लाल और भूरे रंग को मिलकर बना होता है इसमें फीमेल चिपकली का वज़न लगबग मेल चिपकली का आदा होता है और कलर हरा और भूरे रंग को मिलकर बना होता है यह अपने सामने वाले जानवर को डरानी के लिए अपनी सासों को रोक कर अपने शरीर को बढ़ा करते हैं और फिर सामने वाले चीव पर आक्रमन करते हैं ट्री क्रोकरडाइल और क्रोकरडाइल मॉनिटर मगर मच्चों के प्रजाती वाली यह चिपकली न्यूगिनी के उदीपर पाई जाती है यह चिपकली अक्सर पानी के पास वाली लाकों में पाई जाती है जिसकी वज़े से इसकी जान को खत्रा हमेशा बना रहता है यह चिपकली काले भीले, काले हरे रंकी होती है इस छिपकली का वजन 90 किलो तक हो सकता है कॉमॉन और मलयान वाटर मॉनिटर दस्चिन चीन साकर और श्रिलंका में पाई जाने वाली यह छिपकली पानी में रहने के लिए परिपून होती है यह आसानी से जमीन और पानी में रह सकती है इस छिपकली की गर्दन जरूस से ज़्यादे लंबी होती है और इसकी जीप काटेदार होती है यह छिपकली मरेवे इंसान के शाओ को भी खा जाती है लोगबाग इस छिपकली का उपयोग इसकी खाल निकालने में और भोजन के रूप में करते हैं कोमोडो ड्रेगन दुनिया की सबसे बड़ी जीविच छिपकली है यह छिपकली ड्रेगन परिवार से ब्लॉंग करती है इसका वज़न लगबाग 135 किलो तक होता है यह छिपकली आरामसे मनुश्यों पर हमला कर उन्हें नोकसान पहुचा सकती है यह छिपकली ज्यादा तर मविश्यों पर हमला करती है कोमोडो चिपकली की सबसे खास बात यह है कि यह मरने से पहरे एक बार शिकार जरूर करती है दोस्तों उमीद है आपको हमारे दुरा बनाएगे वीडियो पसंद आया होगा हमारे 40 गंटे में आपके पास नई वीडियो के साथ लोटेंगे तब अगर आपने अभी तक हमारे दुरा बनाएगे पुराने वीडियो देख सकते हैं और हाँ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें धन्यवाद